Let's improve English.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब। चलिए देखते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो से आप सीखेंगे काफ़ी सारे हिंदी सेंटेंसेस का इंग्लिश ट्रांसलेशन। इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। पहला सेंटेंस है, उसने खुश होकर सीटी बजाई। कई बार ऐसे होता है ना, हम फिल्म देख रहे होते हैं या फिर मस्ती कर रहे होते हैं और खुश होकर सीटी बजाते हैं। He whistled with delight, happiness, pleasure, enjoyment. देखिए ये सभी सिनोनिम्स हैं, आप इनमें से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। सबका ही मतलब होता है खुशी। ये सभी नाउन्स हैं, डिलाइट, हैप्पीनेस, प्लेजर, एंजॉयमेंट, यानी आनंद से, मज़े से, खुश होकर उसने विसल किया। विसल बोलते हैं सीटी बजाने को। ये सिंपल पास्ट की बात है, इसलिए विसल की सेकंड फॉर्म आई है। ही विसल्ड विथ डिलाइट, यानी बड़ी खुशी से उसने सीटी बजाई। मैंने अनगिनत लोगों से ये सुना है। जैसे कोई बात होती है जो आप ना कई बार सुनते रहते हैं, तो ऐसी बात कही जाती है ना कि मैंने अनगिनत लोगों से सुना ये। I have heard this from countless people. I have heard, यानी ये तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, इसमें सब्जेक्ट और हैज have के साथ आपकी थर्ड फॉर्म आती है। यहाँ पर हेयर की थर्ड फॉर्म है, दिख रही है ना आपको। हेयर मतलब सुनना होता है और ये उसकी थर्ड फॉर्म है। I have heard यानी मैंने सुना है। दिस यानी कि ये सुना है। फ्रॉम, फ्रॉम एक प्रेपोजिशन है जिसके बाद हम बताएंगे कि किससे सुना है। काउंटलेस पीपल यानी इतने लोगों से सुना है जिनकी गिनती नहीं हो सकती। मतलब कहने का मतलब है बहुत सारे लोगों से सुना है। गिनने जाएंगे तो गिन तो सकेंगे ना, लेकिन ऐसे बोला जाता है यार अनगिनत लोगों से सुना है, फ्रॉम काउंटलेस पीपल। देखो आप सब काउंटलेस का ना और एग्जाम्पल्स में यूज देखो। मेरे ना आने के पीछे अनगिनत कारण हैं। There are countless reasons behind my not coming, यानी मेरे ना आने के पीछे। तो यहाँ पर बिहाइंड एक प्रेपोजिशन है और किसके पीछे, my not coming, मेरे ना आने के। यहाँ पर कमिंग एक जेरेंड है, चलिए ज़्यादा ग्रामर में नहीं पढ़ते हैं। My not coming यानी मेरे ना आने के पीछे काउंटलेस रीजंस है, बहुत सारे कारण है। या फिर आप कह सकते हैं there are countless reasons behind my not showing up. Show up एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है आ जाना, मुखड़ा दिखा देना। बोलते हैं ना कि तूने तो शकल भी नहीं दिखाई, तू तो आया भी नहीं। उसी तरीके से ना इंग्लिश में फ्रेजल वर्ब होता है Show up. तो Show up का मतलब होता है कहीं पर आ जाना, किसी पार्टी में, किसी गैदरिंग में, कहीं पर भी। There are countless reasons यानी बहुत सारे रीजंस हैं behind my not showing up, मेरे ना शो अप होने के पीछे बहुत सारे कारण हैं। अनगिनत लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं। मुझसे कोई सवाल पूछा जा रहा है और बार बार वही पूछा जा रहा है। अनगिनत लोग पूछते हैं। Countless people ask me these questions. तो अब मुझे लगता है आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो गई होगी काउंटलेस को सेंटेंसेस में यूज़ करने की। तो जब तक आप अच्छे से परफेक्ट नहीं हो पाएंगे किसी भी चीज़ में, जब आप खुद अपने आप सेंटेंसेस नहीं बनाएंगे, तो प्लीज़ अपने आप सेंटेंसेस ज़रूर बनाना काउंटलेस का यूज़ करके, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके और सही मायनों में आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो सके।
Countless people ask me these questions. कई बार लोगों को मैंने कंफ्यूज होते देखा है, वो सोचते हैं आस्क के बाद टू लगाऊं, फ्रॉम लगाऊं, क्या लगाऊं। यार क्यों इतना कंफ्यूज होने की ज़रूरत है, कुछ भी मत लगाओ, सीधा ही हम इसे बोलते हैं people ask me these questions, not people ask to me, people ask from me, गलत है। सिंपली बोलो people ask me these questions. There is usually no need of any preposition with this word, specially in this kind of sentences. मैं हमेशा अपने काम में मग्न रहता हूँ। कई बार ऐसा बोलते हुए लोगों को आपने सुना होगा ना, किसी काम में मग्न रहना या फिर ना तल्लीन रहना, ये बड़ी शुद्ध हिंदी में पता नहीं कैसे कैसे हिंदी में भी ना हम कमाल कमाल तरह से बोलते हैं। मैं हमेशा अपने काम में मग्न रहता हूँ। I am always engrossed in my work. तो किसी चीज़ में engrossed होने का मतलब है उस काम में बिल्कुल मग्न रहना, बिल्कुल खो जाना उसमें। I am always engrossed in my work, यानी मैं अपने काम में हमेशा ही खोया रहता हूँ। अगला एग्जाम्पल देखिए, वो गाना सुनने में इतना मग्न थी, इतनी खोई हुई थी कि उसे मेरी आवाज़ ही नहीं सुनी, पता नहीं कौन सा गाना सुन रही थी। He was, <laughs> I am sorry, वो तो लड़की है ना, she was so engrossed in listening to the song that she couldn't hear my voice. वो इतनी engrossed थी, इतनी engrossed थी ना वो, किसमें, in listening to the song, गाने को सुनने में, कि that she, वह, couldn't, ये एक मॉडल है, पास्ट मॉडल है जो मैं बता रहा है कि कुछ काम नहीं हो पाया। क्या नहीं हो पाया? उसके सुनने का काम नहीं हो पाया। She couldn't hear, वो सुन नहीं पाई, my voice, मेरी आवाज़ को, मेरी आवाज़ उसे सुनी ही नहीं। She was so engrossed in listening. तो यहाँ पर ना ये एक कॉम्बिनेशन होता है सो और दैट का। इस तरीके के कई सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं, जैसे she is so angry that she is not talking to anybody, वो इतने गुस्से में है कि वो किसी से भी बात नहीं कर रही है। जैसे कि the food was so hot that I burnt my mouth. जैसे कि जैकेट इतनी महंगी थी कि मैं उसे खरीद नहीं पाया। The jacket was so costly that I couldn't buy it. So that यानी कोई चीज़ इतनी है कि इतना है, मतलब इस तरीके से सेंटेंसेस बना सकते हैं। I hope मेरी भावनाओं को आप समझ गए होंगे। उनका प्यार एक दूसरे के लिए और बढ़ता जा रहा है। भाई उन दोनों के बीच में जो प्यार है वो तो और बढ़ता जा रहा है। Their affection for each other is becoming more and more. बिल्कुल कैजुअली, बिल्कुल सिंपली मैंने सेंटेंस बनाया है बिकमिंग मोर एंड मोर, यानी और पे और होता जा रहा है और बढ़ता जा रहा है। लव भी आप यहाँ पर बोल सकते हैं और अफेक्शन भी बोल सकते हैं, दोनों का ही मतलब होता है ये अपना प्यारा सा प्यार है। Their affection for each other, एक दूसरे के लिए उनका जो प्यार है, उनका जो प्रेम है, उनका जो अफेक्शन है, उनका जो लव है, कितने नाम है यार। Their affection for each other is becoming more and more. हम चाय की चुस्कियाँ लेते लेते बातें कर रहे थे। अक्सर ऐसा होता है ना, चाय की चुस्कियाँ लेना मतलब चाय को पीते रहना थोड़ा थोड़ा करके। तो इसे हम कह सकते हैं we were talking, gossiping, chattering while sipping tea.
आप इन तीनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, सबका ही मतलब होता है बातें करना, गपशप करना। We were talking या फिर Gossiping या फिर चैटरिंग वाइल सिपिंग टी, चाय पीते पीते। यार क्या बताऊं, ये वाइल इतना कमाल का वर्ड है ना। मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई है ना, बहुत सारी वीडियोस में वाइल का यूज़ मुझे करना पड़ता है, क्योंकि Spoken English में कई बार इसका यूज़ होता है। कई बार हमें बातें करते करते ना वाइल का यूज़ करना पड़ता है, इसलिए मैंने इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है। उस वीडियो को अगर आपने अभी तक भी नहीं देखा ना तो ज़रूर देखना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। अगला सेंटेंस देखिए मज़े से। नेहा अपनी सहेली के साथ बातों में लग गई। Neha got into a conversation या फिर कहें चैट विद हर फ्रेंड। यहाँ पर चैट का भी मतलब होता है बातचीत। अब ज़रूरी नहीं है कि व्हाट्सएप पर या क्या कहते हैं उसे मैसेंजर पर, ज़रूरी नहीं है कि जो मैसेज लिख लिख के रिप्लाई वगैरह करना होता है वही चैटिंग होती है, बल्कि ऐसे मुंह से बात करना भी चैटिंग ही होता है। पर्सनल इनफॉर्मल जो बातें होती हैं ना उन्हें चैटिंग कहते हैं। Neha got into a conversation यानी एक बातचीत में पड़ गई, बातों में लग गई। इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। किसी को हम ऐसे बताते हैं ना, you will never get a better chance. देखिए इसको और कितने तरीके से कह सकते हैं। There will never be a better moment than this, there won't be a better opportunity. इन सभी का मतलब होता है इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा, इससे अच्छा टाइम नहीं आएगा, अवसर नहीं मिलेगा, कर ले जो भी करना है, जिस भी बारे में बात हो रही है, मतलब कि you will never get. तो यहाँ पर will never get negative बनाने के लिए, यहाँ पर will never be और यहाँ पर वोंट जो कि will not की शॉर्ट फॉर्म होती है। अपॉर्चुनिटी का मतलब होता है अवसर, मौका। यहाँ पर मैंने मोमेंट का यूज़ कर लिया और यहाँ पर चांस का यूज़ कर लिया। तो एक बात को कहने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं फ्रेंड्स। आप ये मत सोचा करो यार इसे तो ऐसे बोलते हैं, आपने तो ये बताया इसे तो ऐसे बोलते हैं। एक ही बात को कहने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। और वैसे भी अगर आपकी स्पीकिंग में वैरायटी होगी तभी तो आपकी स्पीकिंग, आपका कन्वर्सेशन बहुत बेटर लगेगा और बहुत इंप्रेसिव लगेगा। तो इस तरीके से आप बोला कीजिए, कभी अलग वर्ड यूज़ कीजिए, कभी अलग। और लेकिन ये तभी हो सकता है अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे रेगुलर बेसिस पर। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, सेंटेंसेस नहीं बनाएंगे, तो आपको तो कोई वर्ड्स याद ही नहीं आएंगे, आपकी प्रैक्टिस ही नहीं हो पाएगी। बोलना बहुत ज़रूरी है, रोज़ थोड़ा सा टाइम स्पीकिंग को ज़रूर देना, इंग्लिश स्पीकिंग को अगर आप इम्प्रूव करना चाहते हैं। मुझे कई बार खुद पे गुस्सा आ जाता है, कई बार ऐसे होता है कि खुद पर ही गुस्सा आ जाता है। I often get angry with myself. यहाँ पर ऑफन क्या है, एक एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है जो कि हमें बताता है कोई काम कितनी बार होता है। ऑफन का मतलब अक्सर, यानी कि कई बार। I often get angry with myself यानी मुझे अपने आप पर ही, खुद से ही मैं गुस्सा हो जाता हूँ, कई बार ऐसा होता है। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? अगर होता है तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। वैसे भी आप कमेंट्स तो कम ही करते हो, पता नहीं क्यों। तुम इस काम को संभाल लोगे? हम ऐसे पूछ रहे हैं किसी से कि तुम संभाल पाओगे, हैंडल कर लोगे इस काम को।
Will you be able to cope with this work? तो किसी चीज़ के साथ कोप करने का मतलब होता है to deal with problems और डिफिकल्टीज। Cope with, आप कई बार सुनोगे कोप अप विद, वो गलत है, पता नहीं लोगों ने कैसे बना लिया कोप अप विद, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये गलत इंग्लिश है। कोप के साथ अप लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल होता है cope with. Will you be able to cope with this work? क्या तुम इस काम को संभाल पाओगे, इस काम को संभाल लोगे यानी कर लोगे, निपट लोगे इससे। देखिए एक और एग्जाम्पल आपके लिए, तुम्हें इन कठिनाइयों का सामना तो करना ही पड़ेगा। You will have to cope with these difficulties, यानी तुम्हें इन डिफ़िकल्टीज से, इन कठिनाइयों से निपटना तो पड़ेगा ही, इनसे सामना तो करना ही पड़ेगा। मैंने तेरे जैसा खुदगर्ज कभी नहीं देखा। खुदगर्ज यानी कि हम हिंदी में बोलते हैं, शायद उर्दू का वर्ड है ये, खुदगर्ज यानी कि मतलबी इंसान। I have never seen anybody as self obsessed, self absorbed as you. तो सेल्फ ऑब्सेस्ड और सेल्फ एब्सॉर्ब्ड दोनों का ही मतलब होता है ऐसा इंसान जो बस अपने ही ख्यालों में खोया रहता है, बस अपनी पड़ी उसको और किसी की नहीं पड़ी, बस अपने ही बारे में सोचता है, यानी कि मतलबी है, खुदगर्ज है। I have never seen यानी मैंने कभी भी नहीं देखा, एनीबडी कोई भी, एज हमें बता रहा है कि इतना सेल्फ ऑब्सेस्ड या सेल्फ एब्सॉर्ब्ड एज you, जितने कि तुम हो। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो एज एज है ना, ये कंजंक्शंस होते हैं, इनका यूज़ किस तरीके से अच्छे से हम कर सकते हैं, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। मैंने काफ़ी अच्छे से व्हाइट बोर्ड पर समझाया हुआ है कि कैसे इनका यूज़ अच्छे से कर सकते हैं। आपकी इंग्लिश बहुत इंप्रूव होगी इसको सीखने के बाद। और इसी के साथ एक बात और बताऊँ, सेल्फ ऑब्सेस्ड को भी मैंने एक वीडियो में कवर किया हुआ है। एक वीडियो में मैंने ना शायद 10 वर्ड्स बताए थे, 10 वर्ड्स बताए थे आपकी इंग्लिश वोकेबलरी को इंप्रूव करने के लिए। उसी में से एक सेल्फ ऑब्सेस्ड भी था, जिसका मतलब होता है, अभी आपको मैंने बताया है कि अपने बारे में सोचना, बस दूसरों के बारे में नहीं सोचना। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आप बाकी बचे 9 वर्ड्स को भी सीखकर अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर सके, अपनी वोकेबलरी को इंप्रूव कर सके। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो लेसन में। आपके लिए मैं लेकर आऊँगा एक और मज़ेदार लेसन जिसमें सीखने के लिए मिलेंगी आपको बहुत सारी चीज़ें। मिलता हूँ मैं आपसे, यानी कि बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो लेसन में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, keep learning, keep improving yourself, take care and bye bye.